क्या लोग Alia Bhatt और Shefali Shah की नई फिल्म Darlings को डार्लिंग समझकर प्यार देंगे? हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to Komal Nahta official. इस वीडियो में हम review करने वाले हैं Netflix पर आज से स्ट्रीम हो रही फिल्म Darlings को। लेकिन ऑफ कोर्स सबसे पहले हमेशा की तरह आपको याद दिलाना जरूरी है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो किसका वेट कर रहे हैं, इस वीडियो को देखने के तुरंत बाद जरूर कीजिएगा। दोस्तों, Darlings कहानी है एक लड़की की, उसके हस्बैंड की और उसकी मां की। लड़की है बदरुनीसा शेख यानी Alia Bhatt, उनके हस्बैंड है हमजा शेख यानी Vijay Varma और उनकी मां है शमशुनीसा अंसारी यानी Shefali Shah. अब दोनों एक ही बिल्डिंग में रहते हैं, रो हाउसेज में। बदरुनीसा और हमजा की शादी हो चुकी है, लेकिन हमजा बदरुनीसा को बहुत बहुत मारते हैं, पीटते हैं, शराब बहुत पीते हैं और बदरू उसे अगर छोड़ नहीं रही है वो सिर्फ इसलिए कि वो सोचती है कि शायद ये बदल जाएंगे, लेकिन बदलते नहीं हैं एंड मार कूट चालू है। और बदरू की जो मम्मी है यानी Shefali Shah, वो बार बार बदरू से कहती है कि तू उसे छोड़कर निकल, मेरे पास आ जा वापस। उसके माँ की भी एक बैक स्टोरी है, उसके हस्बैंड उसे छोड़कर चले गए थे। तो कहानी प्रोग्रेस होती है, लेकिन बदरू लगती बेवकूफ है, एक्चुअली बहुत स्मार्ट है। तो वो क्या तरकीब सोचती है हमजा को सीधा करने के लिए, वो बताया गया है। और क्या हमजा एक्चुअली सीधे होते हैं, हमजा और बदरू की बनने लगती है, नहीं बनने लगती है, अंत में क्या होता है वो स्टोरी है। और Darlings इसलिए क्योंकि बदरू हर चीज प्लोरल में बोलती है, सैड्स demise, you are my darlings, एक आदमी को बोलेगी you are my Darlings, इसलिए Darlings. तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं इस फिल्म के स्क्रिप्ट को, यानी कथा, पटकथा और संवादों को। इस फिल्म की स्टोरी और स्क्रीन प्ले दोनों लिखे हैं परवेज शेख और जसमीत के रीन ने। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही ओरिजिनल किस्म की कहानी है। ऑफ कोर्स ये अगर सिनेमा घर के लिए फिल्म बनती तो हम इसमें काफ़ी खामियां निकालते, because cinema घर की ऑडियंस कुछ और ही मांगती है, कुछ और ही एक्सपेक्ट करती है। लेकिन क्योंकि ये Netflix पर स्ट्रीम हो रही है, स्ट्रेट टू ओटीटी पर बनी फिल्म है, इसलिए this story and screenplay are fantastic. Of course बीच में फर्स्ट, uh, एक घंटे में आपको ऐसे लगता है कि डिप्रेसिंग है, थोड़ी स्लो है, तो थोड़े नेगेटिव पॉइंट्स दिखने लगते हैं, लेकिन before that and after that तेज भागती है कहानी भी और स्क्रीन प्ले भी, और बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्विस्ट एंड टर्न्स है, बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स है और आपको हर ट्विस्ट और टर्न में बहुत मजा आता है और आपका एक्चुअली मन करता है कि अब आगे क्या होगा, अब आगे क्या होगा। लास्ट 20-25 मिनट तो इतना मजा आता है क्योंकि आप तो एक्सपेक्ट ही नहीं करते हैं कि ये होने वाला है और वो हो जाता है, और इतने आसानी से, इतने स्मूथ तरीके से होता है कि आपको लगता है ओ my God ये सोचा था, ओ my God ऐसे हुआ। So it's very interesting. In fact second half यानी last 1 hour of the drama is really very very interesting and बांध के रखता है ऑडियंस को। जहां तक डायलॉग्स का सवाल है, विजय मौर्य, जसमीत के रीन और परवेज शेख ने ये डायलॉग्स लिखे हैं एंड डायलॉग राइटर्स को एब्सोल्यूट डिस्टिंक्शन मार्क्स। इतने बढ़िया डायलॉग्स, बेहतरीन डायलॉग्स के डायलॉग्स पर आपको बहुत हंसी आती है और आपको लगता है किसी का दिमाग इतना कैसे चल सकता है, इन प्रकार के डायलॉग्स कैसे सोच सकते हैं। एंड ये it's true for the screenplay also. तो कहने का मतलब है द राइटिंग इज फैंटास्टिक और जब स्क्रिप्ट अच्छी होती है तो half the battle is already won. ये तो हुई स्क्रिप्ट की बात। अब एक नजर डालते हैं एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस पर। Alia Bhatt, उनके काम को डिस्क्राइब करने के लिए कोई शब्द नहीं है। She is outstanding, fantastic, excellent, brilliant. क्या काम किया है और उन्हें देखकर ऐसे लगता ही नहीं है कि वो एक्टिंग कर रही है, ऐसे लगता है वो वाकई में बदरुनिसा शेख है, एक बहुत ही लोअर मिडिल क्लास वाली मुस्लिम औरत है जो मैरिज में हैप्पी नहीं है लेकिन फिर भी शादी तोड़ना नहीं चाहती है। कभी सोचती है कि मैं बदला लूं, कभी सोचती है नहीं मेरा हस्बैंड, मेरा शौहर मुझसे प्यार करता है। Absolutely fantastic performance. Nobody could have done better than this, and Alia Bhatt deserves distinction marks, actually more than distinction marks, almost full marks for a job splendidly done. मजेदार एक्टिंग। Vijay Varma जो हमजा शेख यानी Alia Bhatt के हस्बैंड की भूमिका निभा रहे हैं, ही इज आल्सो फैंटास्टिक। क्या काम किया है। जब वो पी कर उन्हें मारते हैं ऐसे लगता है कि ये तो वहशी दरिंदा है, और उसके बाद वो जब माफी मांगते हैं आपको ऐसे लगता है कि शायद दारू के नशे में मारा होगा, बट उनका स्विच ऑन स्विच ऑफ इतना बढ़िया है और सेकेंड हाफ में जो उनके साथ बीतती है वो देखने में भी बहुत मजा आता है। Shefali Shah, another powerhouse of talent, बेहतरीन performance, extraordinary, excellent, fantastic, superb. And ये कहना पड़ेगा कि Alia Bhatt और Shefali Shah का जो तालमेल है as daughter and mother respectively is just beyond comparison. आप सोच ही नहीं सकते हैं कि दो एक्टर्स इतने परफेक्ट सिंक में कैसे हो सकते हैं। They both complement each other just too wonderfully. और एक स्क्रिप्ट को एक्टर कैसे अपने परफॉर्मेंस से एलिवेट कर सकता है, ये दो एक्ट्रेसेस प्रूव करती है। Alia Bhatt और Shefali Shah deserve more than distinction marks, not just for their performance but also for their coordination. Coordinated performance उनका ऐसा है, उनके एक्सप्रेशंस देखो, जो वो एक दूसरे को इशारे करती है, जो वो एक दूसरे की बात समझती है, जो वो एक दूसरे के परफॉर्मेंस पर रिएक्शन देती है, it is just just outstanding. केवल उनकी एक्टिंग देखने के लिए आपको शायद ये फिल्म दोबारा देखनी पड़ेगी। जुल्फी के रोल में Roshan Mathew is also lovely, he lends wonderful support और एक्चुअली उनका परफॉर्मेंस बहुत ही रियलिस्टिक है।
Another wonderful and absolutely realistic performance वो है विजय मौर्य का। एज इंस्पेक्टर राजाराम तावड़े उन्होंने जो काम किया है और उनके जो फेशियल एक्सप्रेशंस है, आप उन पर फिदा हो जाएंगे। किरण करमरकर एज दामले, एक्चुअली हमजा एक टिकट कलेक्टर है और किरण करमरकर यानी दामले उनके बॉस है, तो दामले का परफॉर्मेंस भी वंडरफुल है। Pooja Swaroop also lends very good support. और राजेश शर्मा है, उनको बोलने के लिए डायलॉग्स बहुत कम है, लेकिन उनके एक्सप्रेशंस और उनकी body language convey a lot. Very good support by him. Of course इनके अलावा बहुत सारे और भी एक्टर्स हैं जिन्होंने अपना अपना काम सही अंदाज में किया है। ये तो ही बात एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस की। अब एक नजर डालेंगे डायरेक्शन और अन्य टेक्निकल एस्पेक्ट्स पर। जसमीत के रीन के निर्देशन में ये फिल्म बनी है और कहना पड़ेगा जैसे उन्होंने और उनके को राइटर्स ने स्क्रिप्ट लिखी है वैसे ही इस स्क्रिप्ट को उन्होंने नरेट किया है। द नरेशन इज ब्रिलियंट और पूरे फैमिली के लिए ये एक बहुत ही एंटरटेनिंग फिल्म है। फिल्म में संगीत विशाल भारद्वाज और लिरिक्स गुलजार के हैं and they go completely well with the mood of the film. जिस प्रकार की फिल्म है उसी प्रकार के गाने हैं और उसी प्रकार के गानों के बोल है। So the music and the lyrics complement the drama wonderfully. Prashant Pillai का पार्श्व संगीत बहुत ही अच्छा है, इंट्रूडिंग नहीं है, कभी भी आपको ऐसे नहीं लगता है कि बैकग्राउंड म्यूजिक हावी हो रहा है सीन्स के ऊपर या डायलॉग्स के ऊपर। That is one good part of the background music. Cinematography Anil Mehta की है जो कि बहुत बढ़िया है। बदरू और शमशुनिसा के घर को देखकर एब्सोल्युटली आपको लगता है कि ये रो हाउसेज में रहने वाली औरतें हैं और उनके घर को देखकर ऐसे लगता है कि ये लोअर मिडिल क्लास के घर ही होंगे, Muslim households lower middle class वाले वैसे ही बनाए हैं। So the production designing by Garima Mathur is first rate और नितिन बैद की editing super sharp, super crisp. So overall it's a very entertaining film, very well written film, very well narrated film, and absolutely brilliant performances by Alia Bhatt and Shefali Shah, and of course by Vijay Varma also, Vijay Maurya, Roshan Mathew, Kiran Karmarkar, Rajesh Sharma, इन सब ने काम बेहतरीन किया है। So overall it's a winner. तो दोस्तों कैसा लगा हमारा review of Darlings? Comment section में जाकर अपने कमेंट जरूर पोस्ट कीजिएगा और अगर आपने भी ये फिल्म देख ली है ऑन Netflix, आज से Netflix पर स्ट्रीम हो रही है, तो हमें यह भी बताइएगा कि आपको फिल्म कैसी लगी और किन किन का काम कैसा कैसा लगा। थैंक यू, शुक्रिया, take very good care of yourselves, see you soon.